आज का चैप्टर है विद्युत का आधारभूत ज्ञान। तो पहला क्वेश्चन है, भारत में जनरेटिंग स्टेशन पर एसी वोल्टेज पैदा की जाती है 11 किलो वोल्ट या 11000 वोल्ट। भारत में एसी वोल्टेज की आवृत्ति होती है, आवृत्ति को ही फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, तो 50 हर्ट्ज या 50 साइकिल पर सेकेंड। इलेक्ट्रिक स्पीड होता है थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर प्रति सेकेंड या थ्री इंटू टेन के पावर टेन सेंटीमीटर प्रति सेकेंड या थ्री इंटू टेन के पावर फाइव किलोमीटर प्रति सेकेंड। करंट वोल्टेज प्रतिरोध का संबंध होता है ओम के नियम से, तो वोल्टेज बराबर होता है करंट गुना रेजिस्टेंस। करंट वोल्टेज और वाट का संबंध होता है वाट के नियम से, तो उसका आंसर है वाट बराबर वोल्टेज गुना करंट। किस लकड़ी का मालेट्स बनाया जाता है? साल लकड़ी का। मालेट का उपयोग कहाँ होता है? मुलायम पदार्थ पर हम मैलेट का उपयोग करते हैं। राफ्सकट छैनी या राफ्सकट फाइल का उपयोग कहाँ होता है? तो राफ्सकट फाइल का उपयोग लकड़ी, एल्युमिनियम, रबर, प्लास्टिक पर होता है। S W G, S W G का क्या काम होता है? एस डब्ल्यू जी का काम होता है वायर का डाया चेक करना या diameter of wire. S W G का पूरा नाम क्या होता है? इसका पूरा नाम होता है standard wire gauge. Soldering iron का बीट किसका बना होता है? इसका आंसर होगा तांबा का। जब कोई इंसुलेशन केबल को इलेक्ट्रीशियन चाकू द्वारा इंसुलेशन हटाता है तो चाकू और वायर के बीच में जो एंगल रहता है वो कितना होना चाहिए? 20 डिग्री से कम होना चाहिए। किसी व्यक्ति को बिजली का झटका, किसी व्यक्ति को बिजली का झटका कब लगता है? जब किसी व्यक्ति के शरीर में से करंट गुजार कर सर्किट पूरा करता है तो उसे बिजली का झटका लगता है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब कोई व्यक्ति को झटका महसूस होने लगता है लगभग कितने वोल्टेज पर? तो उसका आंसर होगा 30 से 40 वोल्टेज एसी पर। लकड़ी काटने वाली जो आरी होती है उसको तेज करने के लिए कौन सा औजार का प्रयोग किया जाता है? तो उसका आंसर होगा त्रिकोणीय रेती का। कॉम्बिनेशन प्लास का माप कितना होता है? देखिए ये दो माप होता है उसका, 150 एम एम 6 इंच का दूसरा होता है 200 एम एम आठ इंच का। नियॉन टेस्टर या फेज टेस्टर से हम क्या मापते हैं? तो केवल हम वोल्टेज मापते हैं। जो फेज टेस्टर होता है उसमें जो सीरीज में एक रेजिस्टेंस लगा रहता है, कौन सा मान का रहता है, कम मान का कि अधिक मान का? तो उसका आंसर होगा सबसे अधिक मान का रेजिस्टेंस, बहुत ऊंचा मान का रेजिस्टेंस उसमें लगा रहता है। कोल्ड चीजेल छैनी बनी होती है, किसका बना रहता है? तो यह कार्बन स्टील की बनी होती है। इसकी कटिंग एंगल 30 से 40 डिग्री तक होता है। लोहा काटने वाली आरी हेक्सो क्या होता है? देखिए हेक्सो फ्रेम जो होता है दो टाइप का होता है। पहला होता है फिक्स हेक्सो, दूसरा होता है एडजस्टेबल हेक्सो। फिक्स हेक्सो का ब्लेड 300 एम एम का होता है और एडजस्टेबल हेक्सो का जो ब्लेड होता है 200 एम एम से 300 एम एम तक प्रयोग किया जाता है। और जो हेक्सो ब्लेड रहता है तो उसमें जो ब्लेड में एक इंच में कितना दांत होते हैं, तो 24 से 30 दांत होते हैं। इस आरी की कटिंग आगे की तरफ होता है, उसका जो कटिंग होता है फॉरवर्ड डायरेक्शन में होता है। क्रिम्पिंग टूल बना होता है, क्रिम्पिंग टूल किसका बना होता है? यह हाई स्पीड स्टील का बना होता है। इसका साइज 200 एम एम या 250 एम एम होता है। स्टॉक तथा डाई क्या है? देखिए स्टॉक कास्ट आयरन का बना होता है और डाइया इसमें सेट की जाती है। डाई जो होता है हाई कार्बन स्टील की बनी होती है। ब्लो लैंप किसका बना होता है? तो ब्लो लैंप बना होता है पित्तल का। Pulley puller, pulley puller, pulley को निकालने वाला पुल्ली पुलर किसका बना होता है? तो माइल्ड स्टील का बना होता है। स्टैंडर्ड वायर गेज बनी होती है, जो स्टैंडर्ड वायर गेज जो बना होता है किसका बना होता है? जिससे हम वायर का डाया मापते हैं। यह गोलाकार स्टील की बनी होती है, प्लेट बनी होती है तथा इस ये थ्री एम एम मोटी होती है। बिजली की आग बुझाने के लिए सबसे पहले क्या करना चाहिए? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिजली की आग बुझाने के लिए सबसे पहले क्या करना चाहिए? तो मेन स्विच बंद करना चाहिए, समझे। इलेक्ट्रोलाइट तैयार करते समय जो बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट जो डालते हैं उसको तैयार करते समय क्या ध्यान रखना चाहिए? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पानी में बूंद बूंद करके तेजाब डालना चाहिए। फिर से मैं क्वेश्चन रिपीट करता हूं। इलेक्ट्रोलाइट जो हम बैटरी में पानी डालते हैं इसको इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। इलेक्ट्रोलाइट तैयार करते समय क्या ध्यान रखना चाहिए? तो पानी में बूंद बूंद करके तेजाब डालना चाहिए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। माइक्रोमीटर की कम से कम माप क्या होती है? देखिए माइक्रोमीटर की माप होती है 0.01 एम एम या 0.001 सेंटीमीटर।
सर्किट का सबसे कमजोर पॉइंट क्या होता है? फ्यूज होता है। फेज वायर हमेशा किससे कंट्रोल होनी चाहिए? तो फेज वायर हमेशा स्विच से कंट्रोल करते हैं। डीसी वोल्टेज की आवृत्ति कितनी होती है? डीसी वोल्टेज की आवृत्ति शून्य, जीरो होती है। दृष्ट धारा क्या होता है, जिसको हम डीसी बोलते हैं? यह एक ऐसी विद्युत धारा है जो एक ही दिशा में प्रभावित होती है, उसी को हम डीसी करंट, डायरेक्ट करंट बोलते हैं। प्रत्यावर्ती धारा क्या होती है? उसको एसी अल्टरनेटिव करंट बोलते हैं। जिस धारा की दिशा और मान एक निश्चित दर पर परिवर्तित होते रहते हैं उसी को हम अल्टरनेटिव करंट या एसी करंट बोलते हैं। सोलर सेल किसका बना होता है? सिलिकॉन का। प्रारंभिक रूप से विद्युत कितने प्रकार के होते हैं? उसका आंसर होगा दो प्रकार के होते हैं, पहला एसी, दूसरा डीसी। करंट क्या होता है? उसका आंसर होगा इलेक्ट्रॉन की बह रही धारा को करंट कहते हैं। करंट चालक में गर्मी क्यों पैदा होता है? तो उसका आंसर होगा इलेक्ट्रॉनों की आपसी रगड़ के कारण। वह बल जो विद्युत को चलाता है उसे क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, जो विद्युत को चलाता है। करंट को हम किससे मापते हैं? तो उसका आंसर होगा आमीटर से। वोल्टेज को किससे मापते हैं? तो उसका आंसर होगा वोल्ट मीटर से। प्रतिरोध को किससे मापते हैं? तो उसका आंसर होगा ओम मीटर से। धरती या पृथ्वी का पोटेंशियल कितना होता है? तो उसका पोटेंशियल शून्य होता है, जीरो होता है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पर कौन सा आवेश रहता है? उसका आंसर होगा इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश, प्रोटॉन पर धन आवेश एवं न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं रहता है। लंबी संचार लाइनों में वोल्टेज मापी जाती है किलो वोल्ट में। चालक का विशिष्ट प्रतिरोध किस किस पर निर्भर करता है? तो उसका आंसर होगा चालक की बनावट पर, चालक की पदार्थ पर। इलेक्ट्रॉन की दिशा होती है, इलेक्ट्रॉन की दिशा ऋण से धन की ओर होती है। आयन क्या होता है? वह परमाणु जिसमें से कुछ इलेक्ट्रॉन्स अलग या जोड़ लिए जाए उसी को हम आयन कहते हैं। विशिष्ट प्रतिरोध का इकाई क्या होता है? Mu ohm centimetre, mu ohm millimetre, mu ohm metre, mu ohm inch में उसका इकाई होता है विशिष्ट प्रतिरोध का। तीन लैंप जो कि 20 वाट, 60 वाट, 100 वाट सीरीज में जलने पर सबसे अधिक रोशनी कौन सा लैंप देगा? 20 वाट का लैंप, क्योंकि कम वाट वाला लैंप का प्रतिरोध अधिक होता है।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये ऑडियो क्वेश्चन कैसा लगा आप कमेंट्स करके मुझे बता सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे मैं ऐसा ही question answer आपके साथ शेयर कर सकूं, आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you very much.